Civil engineer kaise bane और सिविल इंजीनियर कितने प्रकार के होते हैं, types of civil engineering. आज के वीडियो में आपको पूरा डिटेल्स में बताने वाला हूं दोस्तों। अगर आप सिविल इंजीनियर बनना चाहते हैं तो सिविल इंजीनियर बनने के बाद आप कहां-कहां जॉब कर सकते हैं और सिविल इंजीनियर में कितने प्रकार की फील्ड होती है जहां पर आप जॉब कर सकते हैं। अगर आप सिविल इंजीनियर बनना चाहते हैं तो उससे पहले भी बहुत बार सोचना पड़ता है कि आप सिविल इंजीनियर क्यों कर रहे हैं, आगे जाके आपको क्या करना है। और उसके बाद सिविल इंजीनियरिंग करने के बाद भी आपको सोचना पड़ता है कि सिविल इंजीनियरिंग करने के बाद आप कहाँ पर जॉब करेंगे, कौन से फील्ड में जाएंगे या फिर कौन से फील्ड में जॉब करेंगे, कौन सी कंपनी में काम करना चाहते हैं। तो आपका पूरा माइंड इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे करते हैं कि सिविल इंजीनियरिंग तो कर लेते हैं लेकिन उनका फिक्स नहीं होता, लक्ष्य नहीं होता कि आगे जाके क्या करना है। तो आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिल जाएगी। अगर आपको पहले से ही जानकारी होगी तो उससे रिलेटेड आप पहले से ही तैयार हो जाएंगे कि आगे जाके हमको ये करना है, ये फिर यहाँ पर जॉब करना है, यहाँ पर बिजनेस करना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि सिविल इंजीनियर कैसे बने। सिविल इंजीनियर आप दो प्रकार से बन सकते हैं। पहला तो आप 10th के बाद पॉलिटेक्निक कोर्स करके आप सिविल इंजीनियर बन सकते हैं। दूसरा पॉइंट है हमारा, 12th के बाद आप सीधा बीटेक में एडमिशन ले सकते हैं। इसके लिए आपको 11th में PCM subject लेना होता है। अब आगे हम जानते हैं कि सिविल इंजीनियर कितने प्रकार के होते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट है हमारा construction and management engineering. अब ये जान लेते हैं कि construction and management engineering क्या होता है। जब कोई भी काम स्टार्ट होता है, कोई सा भी प्रोजेक्ट चालू होता है, तो उसकी योजना बनाना, उसकी प्लानिंग करना, उसका डिज़ाइनिंग करना, ये सब सिविल इंजीनियर का काम होता है। जैसे बिल्डिंग बनाने से पहले उसकी पूरी प्लानिंग की जाती है कि किस प्रकार से बिल्डिंग बनेगी और उसमें क्या-क्या लगेगा, कितना खर्चा आएगा, उसमें मटेरियल्स कितना लगेगा, पूरी जानकारी वहाँ पर पहले से ही प्लानिंग की जाती है। तो ये कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट होता है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा सिविल इंजीनियरिंग विद आर्किटेक्चर। दोस्तों, सिविल इंजीनियरिंग करने के बाद आप डिज़ाइनिंग लाइन में जा सकते हैं। इसमें बहुत सारी कंपनीज होती है, वो आपको हायर कर सकती है। उसके लिए आपको कुछ सॉफ्टवेयर सीखने होते हैं, AutoCAD, Revit, 3ds Max वगैरह होते हैं। तो उसके बाद आप किसी कंपनी में जॉब कर सकते हैं। उसके बाद जॉब करने के बाद आप कहीं पर अपना खुद का कंसल्टेंसी ऑफिस भी स्टार्ट कर सकते हैं, खुद का बिजनेस भी स्टार्ट कर सकते हैं। थर्ड पॉइंट हमारा है स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग। ये भी एक डिज़ाइनिंग का ही कोर्स है जिसमें आपको सॉफ्टवेयर सीखने होते हैं। इसके बाद में ये एक अलग फील्ड है डिज़ाइनिंग से रिलेटेड ही, जिसमें बिल्डिंग से रिलेटेड उसमें कैलकुलेशन किया जाता है कि उसमें लोड कितना पड़ेगा, सारा कैलकुलेशन स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग का होता है।
नेक्स्ट पॉइंट हमारा transport engineer. transport engineer वह होता है जो परिवहन इंजीनियर राजमार्गों, हवाई अड्डों, ट्रेनों, पुल होते हैं जिसमें नई परिवहन प्रणालियाँ होती है उसे डिज़ाइन करने में ध्यान देते हैं। साथ ही डेटा का विश्लेषण करने और समस्याओं की पहचान करने और उन्हें नवीन समाधानों के साथ हल करने के लिए परिवहन इंजीनियर को कुछ परियोजनाओं पर पार्टियों के साथ सहयोग करने की भी आवश्यकता होती है। हाईवे engineer. हाईवे engineer अगर आप बनते हैं तो इसमें बहुत ज़्यादा विकल्प होते हैं जॉब करने के, बहुत ज़्यादा इसमें करियर बनाने के चांसेस होते हैं। हाईवे इंजीनियर जो सड़कें होती है, सुरंग होती है, उसे डिज़ाइन करना, उसे बनाना, रख रखाव, ये सारा काम हाईवे इंजीनियर का होता है। इस फील्ड में आपको नॉलेज होने के बाद आप इसमें खुद का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, खुद ही कॉन्ट्रैक्ट लेके ये बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको अच्छा नॉलेज होना चाहिए, उसके बाद ही आप इसमें अपना करियर बना सकते हैं। ये इन्फॉर्मेशन थी दोस्तों सिविल इंजीनियरिंग की ब्रांचेस से रिलेटेड कि सिविल इंजीनियर आप बनते हैं तो इन इन फील्ड में जॉब कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों वीडियो में कुछ भी सीखने को मिला होगा, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और इस प्रकार की वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।